अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, Job Interview के डिफरेंट टाइप्स होते हैं। इंटरव्यू में बहुत सारे लोग ये शिकायत करते हैं कि उनके साथ जो इंटरव्यू का प्रोसेस था वो बहुत टफ था, या वो इंटरव्यू का प्रोसेस बड़ा डिफरेंट था, अनएक्सपेक्टेड था और बड़ा कंट्रोल्ड था। समटाइम कुछ लोग इसमें बड़ा पॉजिटिव फीडबैक देते हैं। तो बेसिकली आपको ये समझना ज़रूरी है कि जो Job Interview है इसकी डिफरेंट टाइप्स होती हैं। ये टाइप्स क्या है, किस तरह से ये वर्क करती हैं और आप इसमें कैसे परफॉर्म कर सकते हैं ताकि आप जॉब को सिक्योर कर सकें। इस वीडियो में हमारा ये थीम है। वीडियो मुकम्मल देखिए ताकि आपको ये Job Interview की जो टाइप्स हैं ये समझ आ सकें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आपको इसी तरह की वीडियोस फ्यूचर में मिलती रहें। आइए स्टार्ट करते हैं। स्ट्रक्चर्ड या इनफॉर्मल इंटरव्यूज़, ये नॉर्मली जो फंक्शनल मैनेजर्स हैं वो कंडक्ट करते हैं। एचआर इसमें फैसिलिटेटर होता है। ये एक्सपर्ट लेवल के लोग होते हैं जिनके पास एक रिच एक्सपीरियंस एंड एक्सपोजर होता है और ये कैंडिडेट से अपने एक्सपीरियंस की बेस पे क्वेश्चन आंसर सेशन कंडक्ट करते हैं और अपने काम और अपनी रिक्वायरमेंट्स को क्वेश्चन की शेप में आपसे आंसर डिमांड करते हैं। ये स्ट्रक्चर नहीं होता, यहाँ पे कोई भी मिक्स क्रिएट हो सकता है, कहीं पे भी आपसे कोई भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है या आपके आंसर की बेस पे नया क्वेश्चन क्रिएट किया जाता है और उसका आउटपुट डिसाइड किया जाता है। ओवरऑल जो इंटरव्यू का एनवायरनमेंट डेवलप होता है, जो क्वेश्चन के आप आंसर करते हैं उसके सेटिस्फेक्शन लेवल के साथ, और इसके बाद डिसाइड होता है कि आपको हायर करना है कि नहीं करना। तो ये वाला जो इंटरव्यू है ये नॉर्मली टफ होता है बिकॉज इसमें जो लाइन मैनेजर है वो उनके पास क्योंकि एक थॉरो एक्सपीरियंस है, उन्होंने बहुत सारे लाइफ के चैलेंजेस को देखा होता है अपने प्रोफेशनल करियर के अंदर, डिफरेंट बॉसेस के साथ काम किया होता है, तो उनका जो लर्निंग का लेवल है वो डिफरेंट होता है। तो यहाँ पे आपको बड़ा केयरफुल रहना होता है, बड़ी जो सिलेक्शन ऑफ वर्ड्स है वो बहुत ज़्यादा ब्रॉड नहीं होती। बहुत सारे लोग यहाँ पे गलती करते हैं कि वो ओवर स्मार्ट होकर रिएक्ट करते हैं। तो मैं यहाँ पे टिप देता हूँ कि जो आपका Unstructured Interview है, जहाँ पे आप देख रहे हैं कि आपसे सिचुएशन बेस्ड क्वेश्चन किए जा रहे हैं या आपके सवालों से जवाब फर्दर क्रिएट करने के लिए आपके जवाब को बड़ा केयरफुली सुना जा रहा है, तो यहाँ आपको कॉन्शियस हो के बड़े क्लैरिटी के साथ आंसर करना है और जितना आपसे सवाल पूछा जाए आपने उतना ही जवाब देना है। आपने बढ़ा चढ़ा के और एक्स्ट्रा वाले जवाब यहाँ पे गुरेज करने हैं, ये आपके लिए प्रॉब्लमेटिक होंगे।
Interview type में जो एक कॉमन टाइप यूज़ की जाती है that is structured interview. Structure interview में जो इंटरव्यू के क्वेश्चंस हैं ये प्रॉपरली पहले से डिसाइडेड होते हैं और एचआर के लोग वही क्वेश्चन आपसे आंसर जो है वो एक रिक्वेस्ट करते हैं और आंसर को मार्क करना शुरू कर देते हैं और वहाँ पे आपकी रेटिंग करते हैं। ये पूरा एक Job Interview का पेपर होता है जिस पे ऑलरेडी एक सीक्वेंस में क्वेश्चन मेंशन है, वो सिर्फ आपसे क्वेश्चन का आंसर रिक्वेस्ट करेंगे और जिस कैंडिडेट ने बेहतर आंसर किया उसको वो जॉब ऑफर कर देते हैं। ये एक स्ट्रक्चर्ड पैटर्न है, तो इसमें सीक्वेंस नॉर्मली चेंज नहीं होता और स्टेप बाय स्टेप इसमें मिक्स क्रिएट किया हुआ होता है और वही क्वेश्चन आपसे जो है वो रिक्वेस्ट कर ली जाती है, क्वेश्चन आंसर के बेस पे आपकी सिलेक्शन डिसाइड होती है। बिहेवियर बेस्ड interview type, ये ऐसा इंटरव्यू होता है जिसमें आपसे डिफरेंट सिचुएशन के अकॉर्डिंगली आपका बिहेवियर जज किया जाता है। आपको एक रियल टाइम सिचुएशन दी जाती है और आपको कहा जाता है कि अगर ये होगा तो आप क्या करेंगे, और आपका आंसर जो है वो उस पर एक्सपेक्ट किया जाता है कि आप पॉजिटिव आंसर देंगे। फॉर एग्जांपल, अगर आपको वंस अ ब्लू मून रोकने के लिए कहा जाए कि आप जॉब के हवाले से ऑफिस में रुकिए और रुकने के बाद अपने काम के टास्क को एक्स्ट्रा टाइम में कंप्लीट कीजिए, लेकिन आपको इसकी कोई सैलरी नहीं मिलेगी, तो आप क्या करेंगे? तो यूजुअली लोग कहते हैं जी मैं इसको प्रेफर नहीं करता, मैं तो एक्स्ट्रा काम को प्रेफर नहीं करूँगा, मुझे अगर कुछ रिवॉर्ड नहीं मिलेगा। तो ये नेगेटिव होता है बिकॉज ये रूटीन नहीं है, ये once in a blue moon कहा गया। इसी तरह आपसे ये कहा जाता है कि अगर आपका कोई कोलीग आपसे ऐसी अनड्यू फेवर की रिक्वेस्ट करता है जो उसके लिए तो बेनिफिशियल होगी, लेकिन शायद as a group as a company के लिए, अ, थोड़ा बहुत प्रॉब्लमेटिक हो, लेकिन क्योंकि ये कोई आपको देख नहीं रहा, कोई आपको, अ, सुपरवाइज नहीं कर रहा और ये बात चांसेस हैं कि छुप जाएगी, तो आप क्या करेंगे? तो नॉर्मली लोग उसमें कहते हैं कि अगर वो छुप सकती है बात तो मैं अवॉइड करूँगा और उसको समझाऊँगा। सॉरी, आपको कहना चाहिए कि नहीं जी मैं एक तो अवॉइड करूँगा प्लस मैं इस बात को हाईलाइट करूँगा। तो ये वो, अ, बिहेवियर बेस्ड चैलेंजेस हैं जिसको चेक किया जाता है कि आप कितने ऑनेस्ट हैं, कितने इंटीग्रल हैं, अ, कितना आप विदाउट सुपरविजन इफेक्टिवली काम कर सकते हैं। जब आपको कॉल की जाती है तो सम टाइम ड्यूरिंग कॉल आपसे कुछ क्वेश्चंस किए जाते हैं और उन क्वेश्चंस में आपसे आंसर की रिक्वेस्ट की जाती है कि आप उसको फेयरली आंसर करें। जब आपसे ये क्वेश्चन आंसर का सेशन ओवर द कॉल होता है इंटरव्यू से पहले, इसको प्रीलिमिनरी इंटरव्यू कहा जाता है या प्री इंटरव्यू कहा जाता है।
इस टाइप में आपसे कुछ क्वेश्चंस का आंसर लेने के बाद ये डिटरमिन किया जाता है कि आपको नेक्स्ट स्टेज के लिए कॉल करनी है कि नहीं करनी। तो यहाँ पे आपको कोशिश करना है कि आपको बड़ा क्लियरली थॉरली आंसर करना है। इसकी मेरी मुकम्मल वीडियोस मौजूद हैं, लिंक में नीचे आप जाके क्लिक कीजिए तो आप उसको देख सकते हैं कि इंटरव्यूज़ की प्री स्टेज क्या है, इंटरव्यू की स्टेजेस क्या है, तो उसमें आपको क्लैरिटी मिल जाएगी कि आपने जो प्रिलिमिनरी स्टेज है उसको कैसे अच्छे तरीके से मैनेज करना है। लेकिन इस स्टेज पे आपको बेहतरीन तरीके से आंसर करना है कॉन्फिडेंटली, ताकि आपको नेक्स्ट स्टेज पे कॉल किया जा सके। फोर्थ टाइप है जी स्ट्रेसफुल job interview टाइप। इस वैल्यूएशन में आपसे जो क्वेश्चन आंसर सेशन होता है ये बड़ा ही हार्श और बड़ा ही डिफरेंट होता है, जिसमें आपसे ऐसे क्वेश्चन और स्पॉन्टेनियस क्वेश्चन किए जाते हैं और आपको एक स्ट्रेस वाली सिचुएशन में कन्वर्ट किया जाता है। ये नॉर्मली फोर्सेस के लिए या हर उस जॉब के लिए होता है जहाँ पे आपको प्रॉब्लम सॉल्विंग, क्रिटिकल थिंकिंग वाले फेजेस में जाना होता है और ये चेक किया जाता है कि आप साइकोलॉजिकली कितने स्ट्रॉन्ग हैं और आप प्रेशर को कैसे हैंडल करते हैं, स्ट्रेस और एंजाइटी को कैसे हैंडल करते हैं और कैसे आप एक कूल एंड काम पर्सन के तौर पे उस सिचुएशन को हैंडल करेंगे। इस सारे फेज़ में आपसे समटाइम अगर ये पैनल इंटरव्यू है तो डिफरेंट लोग सडन क्वेश्चन करते हैं, आपको इंटरप्ट करते हैं, आपकी बात को निगेट करते हैं और इस सारे फेजेस के अंदर आपको एवेलुएट किया जाता है कि क्या आप जो आंसर कर रहे हैं वो लॉजिक बेस्ड हैं, आपके फेशियल एक्सप्रेशन, आपकी बॉडी लैंग्वेज कितनी स्ट्रॉन्ग है और आप जो सोल्यूशन प्रेजेंट कर रहे हैं, कम्युनिकेट कर रहे हैं, वो कितने रियलिस्टिक हैं। ये सारे का सारा जो एवेलुएशन है ये प्री प्लान किया जाता है और आपको जानबूझकर ऐसी सिचुएशन में इन्वॉल्व किया जाता है ताकि आप रिएक्ट करें। तो कुछ लोग यहाँ पे एग्रेसिवली रिस्पॉन्ड करते हैं। जब आप एग्रेसिवली रिस्पॉन्ड करते हैं तो आपको इस इंटरव्यू टाइप में रिजेक्ट कर दिया जाता है, क्योंकि यही एजेंडा होता है कि आप कितने इफेक्टिवली परफॉर्म कर सकते हैं। तो जब भी आपसे स्ट्रेस्ड क्वेश्चन किया जाए, एक हार्श क्वेश्चन किया जाए, स्पॉन्टेनियस सडन क्वेश्चन किया जाए और वो क्वेश्चन थोड़ी हार्श लैंग्वेज में हो, तो आपको कूल एंड काम रहना है और आंसर बड़े ही कंपोज्ड वे में देना है ताकि जो नेक्स्ट पर्सन है वो अंडरस्टैंड कर सके कि आप में लिसनिंग की पावर है, आप नेगेटिव बात को सुन के एब्जॉर्ब कर सकते हैं और आप सिचुएशन के मुताबिक रिस्पॉन्ड करते हैं, आप इमोशनल पर्सनैलिटी नहीं है। तो साइकोलॉजिकली स्ट्रांग होना यहाँ पे बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। इसी वजह से आपने देखा होगा कि समटाइम बहुत सारे लोग जब एक पैनल इंटरव्यू में जाते हैं और उनसे डिफरेंट क्वेश्चंस हो रहे होते हैं तो वो रिजेक्ट हो जाते हैं। तो बुनियादी तौर पे वो स्ट्रेस्ड इन्वायरमेंट के लिए रेडी नहीं होते हैं, दैट्स वाई वो इस इंटरव्यू टाइप को क्वालिफाई नहीं कर पाते हैं।
उम्मीद करता हूँ interview types के हवाले से ये जो मैंने डिस्कशन की है आपके लिए हेल्पफुल होगी और आप इसको अपने फ्यूचर पॉइंट ऑफ व्यू से हेल्प के तौर पे यूज़ कर सकेंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो लाइक कीजिए, कमेंट सेक्शन में फीडबैक ज़रूर मेंशन कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आपको इस तरह की वीडियोस मिलती रहें। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।